कर, करता दोर अंधेरा, ब्रह्म ग्यान के दीप जलाकर, करता दोर अंधेरा ऐसा सत्गुरु मेरा, ब्रह्म ग्यान के दीप जलाकर, करता दोर अंधेरा जो भगतों का बेड़ा, ऐसा सत्गुरु मेरा सूरज की किर्णों जैसा है इसका रूप सुनेहरा सूरज की किर्णों जैसा है इसका रूप सुनेहरा सूरज की किर्णों जैसा है इसका रूप सुनेहरा वो हो जाए दिवाना देखे जो इसका चहरा मुस्कान मेरे सत गुरु की मुझे को लगती है इसे मुस्कान मेरे सत गुरु की मुझे को लगती है इसे नदिया के नीले जल में कोई कमल खिला हो जैसे भक्तों के चहरे पर जिसने अपना नूर बिखेरा ऐसा सत गुरु मेरा दिल की गलियों से गुजरी जब सत्संग की पुरवाई मेरे रोम रोम से तेरे सुमरन की खुशबु आई तेरी सेवा करके मैंने अपने कर्मों का लेख मिटाया तेरी सेवा करके मैंने अपने कर्मों का लेख मिटाया फिर नसा तेरे दर सन का मेरी नजिरों में आनी समाया फिर नसा तेरे दर सन का नजिरों में आने समाया सुनलो मुक्ती ने खुद आकर घर में डाला डेरा ऐसा सत्गुरु मेरा ब्रह्म ग्यान के दीप जला कर करता दूर अंधेरा ऐसा सत्गुरु मेरा ओ ऐसा सत्गुरु मेरा ऐसा सत्गुरु मेरा ऐसा सत्गुरु मेरा दिल की बंजर धरती पे जब ये अम्रण अम्रत बरसाए दिल की बंजर धरती तर जब ये अम्रत बरसाए हमारी ये धर्दे रोपी भूमी में जब तक सत्गुरु की ज्यान रोपी द्रश्टी पढ़ती है तभी ये धर्दे भीगता है ये बंजर है संत बिनोबा भावे बच्पन में उन्हें कहा कि रामायन में कोई न कोई पाट अदा करना है संत बिनोबा जी सोचने लगे कि रामायन में से मैं कौन सब पात्र अदा करूँ क्या बनू रामायन में बहुत सारे पात्र है किसका पाट अदा करूँ मैं हरे हरे क्या बनू मैं रामायन में बहुत सारे पात्र है संत बिनोबा कहते राम कहा राम और कहा मैं भगवान स्री राम का स्वांग भगवान स्री राम मैं बनू राम लीला का रंगमन छोना था क्या बनू मैं राम कहा तो मर्यादा पुर्शुत्तम भगवान स्री राम और मेरी कहा इतनी मेरी ओकात ही नहीं कि मैं भगवान का स्वांग करू नहीं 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 मेराम नहीं बनूगा सोचतें फिर क्या बनू लच्मन बन जाता हूँ नहीं लच्मन जैसा त्याग मिरे में कहा जो अपनी मा को छोड़कर के भाई से इतना प्रेम करते हैं और भगवान स्री राम के साथ 14 वर्ष वनवास जाने के लिए तैयार हो जाते हैं ऐसे लच्मन त्याग की मूर्ती विवेक और वेराग्य की मूर्ती शय्यम की मूर्ती लच्मन का मैं नहीं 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 फिर सोचते क्या करू क्या बनू हनुआन जी बन जाओ और कहा हनुमान जी और कहा मैं हनुमान जी जैसे सेवा का भाव राम काज बिन मुहे कहा विश्वामा भगवान की सेवा के लिए जिनके हरदय में रात दिन चिंतन और शुमरन चलते रहता ऐसे हनुमान जी का मैं रोल अदा करू नए नए फिर सोचते हैं क्या बनू मैं बोले चलो रावण बन जाता हूँ अरे बोले रावण बनना भी कोई मजाग की बात नहीं है त्रिवुवन पती से जिसने टक कर लिया वो रावण कोई शाधारन था क्या विद्वान था ऐसे रावण का स्वावी नहीं नहीं सोचने लगे सोचते सोचते फिर उनको दिखाए दिया कि आहा अहल्या बन जाता हूँ अहल्या जडवत मंज पे एक पत्थर की नाई वैठे रहना है बस और कुछ नहीं फिर सोचने लगे अहल्या तो थी लिकिन अहल्या कोई साधारन थी क्या अहिल्या को छूते ही पत्थर की थी अहिल्या और भगवान स्री राम की चरण इसपर्ष मिलते ही अहिल्या जागरत हो उठी जण में से चेतन्य हो गई अहिल्या तो इसमें किसकी क्रपा है निशन्दे भगवान स्री राम की क्रपा है लेकिन उनकी क्रपा को छेलने वाली अहिल्या वो भी एक दिव्य पत्थर है साधरन पत्थर नहीं है सद्गुरू की इसवर की क्रपा तो है लिकिन उसकी जेलने वाला क्रपा पात्र चाहिए तबी उनकी करणा और क्रपा मिलेगी हमें जब सद्गुरू की करण और कृपावरी दृष्टी हम पे पढ़ती है तो ये सुखा हिर्दे भगवान की भक्ती से प्रेम से भर जाता है दिल की बंजर धर्ती पर जब ये अमरत बरसाए आती जाती स्वासों में तब इसका नाम समाए अनहद के सुर मंडल को अनहद के सुर मंडल को जिसने कानों में छेडा फिर दिल जोती दिखा करके मेरे मन में किया सवेरा जिसकी सेवा करके जीवन धन हो गया मेरा ऐसा सत्गुर मेरा ओ ऐसा सत्गुर मेरा ब्रह्म ग्यान के दीप जला कर करता दोर या नहेरा ऐसा सत्गुर मेरा ओ ऐसा सत्गुर मेरा गुरु दे गुरु दे गुरु दे गुरु दे हरी ओ, हरी ओ, हरी ओ, हरी ओ, हरी ओ, बैठ जाने सभी हरी ओ, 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 ह अरी ओूूू।